फ्रेंड्स, आज की वीडियो में हम बात करेंगे Indian poet Dilip Chitre की एक पोएम के बारे में, जिसका नाम है Father Returning Home. ये पोएम उनकी मोस्ट फेमस और पॉपुलर पोएम मानी जाती है। ये एक autobiographical poem है और इस पोएम में पोएट हमें क्या बताते हैं तो एक ओल्ड मैन जो कि इस modern सोसाइटी में जी रहा है, कैसे वो अपनी डेली लाइफ में loneliness और वियरीनेस इन दोनों इमोशंस को फेस करता है। और ये ऐसा नहीं है कि वो सिर्फ सोसाइटी में फेस करता है, वो अपने घर में भी फेस करता है, डोमेस्टिक लाइफ में फेस करता है। और किस तरह से ये जो फीलिंग्स हैं, ये जो इमोशंस हैं, उसे दिन ब दिन वीक कर रहे हैं, सिर्फ फिजिकली ही नहीं मेंटली भी उसे किस तरह की चीज़ों को झेलना पड़ रहा है, इस बारे में ये पूरी पोयम है। फ्रेंड्स, पोयम पे जाने से पहले आपको एक बात पता होनी चाहिए कि ये जो पोयम है ये एक ट्रू अकाउंट है, ये एक ट्रू इंसिडेंट पर बेस्ड है और ये पोएट के अपने फादर पुरुषोत्तम चित्रे की लाइफ पर है, जो 1957 में बड़ौदा से मुंबई आ गए थे और वहाँ पर एक न्यू एनवायरनमेंट, एक नई जगह पर उन्हें किस तरह से ढलना पड़ा, किस तरह के प्रॉब्लम्स उन्हें आ रहे थे और कैसे वो वहाँ पर खुश नहीं थे, इससे भी कहीं ना कहीं ये पोएम जो है वो इंस्पायर्ड है। ये पोएम टू स्टैंजाज में है, हर स्टैंजा में ट्वेल्व लाइंस हैं और साथ ही ये फ्री वर्स में लिखी गई है। इसमें कोई डेफिनेट राइम स्कीम भी नहीं है और फर्स्ट पर्सन नैरेटिव में इस पोएम को बताया गया है। साथ ही इस पोएम में कई मेजर थीम्स को डिस्कस किया गया है, जैसे एलियनेशन, जनरेशन गैप और old age in a modern society. किस तरह से इन सारी प्रॉब्लम्स को एक ओल्ड मैन फेस कर रहे हैं अपनी डे टू डे लाइफ में और इन सब का क्या इम्पैक्ट हो रहा है उनकी लाइफ में। फ्रेंड्स, इस पोएम के पोएट का नाम है दिलीप पुरुषोत्तम चित्रे। उनका जन्म हुआ था 17 सितंबर 1938 में और उनकी डेथ हुई थी 10 दिसंबर 2009 में। वो पोस्ट इंडिपेंडेंट इंडिया के one of the famous poets और क्रिटिक्स माने जाते हैं। वो एक बाइलिंगुअल पोएट थे, यानी कि वो मराठी और इंग्लिश दोनों ही लैंग्वेजेस में लिखा करते थे। साथ ही वो एक ट्रांसलेटर, पेंटर, फिक्शन राइटर और फिल्म मेकर भी थे। उनकी फेमस वर्क्स में as is where is, Shesha, Ekun Kavita, ये सभी शामिल हैं। तो चलिए फ्रेंड्स, अब इस पोएम पर आते हैं और इसे पढ़कर समझने की कोशिश करते हैं।
My father travels on the late evening train, यानी मेरे पिता जो हैं वो शाम को जो देर से ट्रेन आती है उससे ट्रैवल करके घर आते हैं। यहाँ पर आपको एक बात नोटिस करनी होगी कि ये जो लेट इवनिंग है ये इस बात को सिंबलाइज करती है कि ये जो फादर हैं वो थोड़ा एक्स्ट्रा काम करते हैं और इस कारण उन्हें घर आने में शायद ज़्यादा लेट हो जाती है। जो टाइम होती है घर लौटने की उससे वो थोड़े लेट चल रहे हैं। Standing among silent commuters in the yellow light, और साथ ही वो क्या कर रहे हैं, वो खड़े हैं उन साइलेंट कम्यूटर्स के बीच में और उनके ऊपर एक पीली रोशनी पड़ रही है उस बल्ब की। चुपचाप से वो अपनी इस यात्रा को पूरा कर रहे हैं। Suburbs slide past his unseeing eyes. अब ट्रेन के खिड़की से अगर देखा जाए तो बहुत सारे छोटे-छोटे कुनबे जो सबर्ब्स हैं वो यूँ ही पीछे छूटते चले जा रहे हैं, लेकिन जो मेरे फादर हैं उनकी नज़र उस पर नहीं जा रही, क्योंकि ये उनका डेली रूटीन हो चुका है, उन्हें इसी ट्रेन से आना है, इसी रास्ते से आना है, तो ये सारी चीज़ें अब उन्हें अट्रैक्ट नहीं करती है। His shirt and pants are soggy, उनके शर्ट और पैंट जो हैं वो सॉगी हो चुके हैं, भीग चुके हैं पानी से। And his black raincoat stained with mud, और जो उनका ब्लैक कलर का रेनकोट है उस पर क्या है, उस पर कीचड़ लगा हुआ है, उनके कपड़े पूरी तरह से गंदे हो चुके हैं। And his bag stuffed with books is falling apart, और उनका ये बैग जो वो अपने साथ लेकर चलते हैं उसमें क्या है, किताबें भरी हुई हैं, लेकिन इतनी ज़्यादा किताबें हैं, इतना पुराना वो बैग है कि ऐसा लग रहा है कि वो बैग भी बस अब फटने ही वाला है। यानी कह सकते हैं कि जो कंडीशन है इन पोएट के फादर की वो सही नहीं है, बहुत ही डिफ़िकल्ट सिचुएशन से वो गुजर रहे हैं। His eyes dimmed by age fade homeward through the humid monsoon night. अब उनकी जो आँखें हैं वो समय के साथ क्या हो गई है, उनकी आँखों की रोशनी फीकी पड़ चुकी है, लेकिन फिर भी वो क्या कर रहे हैं, वो अपनी घर की तरफ देख रहे हैं। भयानक बारिश हो रही है, मॉनसून नाइट है ये, रात के समय बारिश हो रही है, फिर भी वो अपनी धुंधली आँखों से घर की तरफ देख रहे हैं। वो इस ट्रेन से उतरना चाहते हैं, अपने घर के कंफर्ट में पहुंचना चाहते हैं। Now I can see him getting off the train like a word dropped from a long sentence. अब पोएट अपनी इमेजिनेशन में आगे बताते हैं कि अब मैं देख सकता हूँ कि कैसे मेरे फादर जो हैं वो उस ट्रेन से नीचे उतरते हैं। जब वो अपने डेस्टिनेशन पर पहुँच जाते हैं तो वो उस ट्रेन से यूँ नीचे उतरते हैं मानो जैसे कि किसी वर्ड को एक लंबे सेंटेंस से निकाल दिया गया हो। यानी कभी क्या होता है, जब हमें लगता है कि कोई सेंटेंस बहुत ज़्यादा लंबा हो गया है तो उसमें से हम किसी एक वर्ड को जो हमें लगता है कि वहाँ पर यूजलेस है, मीनिंगलेस है, उसे हम उस सेंटेंस से बाहर कर देते हैं। तो बिल्कुल उसी तरह मेरे फादर उस ट्रेन से निकल गए, मानो कि ये ट्रेन में उनकी कोई ज़रूरत नहीं थी, उनका वहाँ पर कोई यूज़ नहीं था, वो बिल्कुल मीनिंगलेस थे उस जगह पर। He hurries across the length of the grey platform. वो जल्दी से उस ग्रे प्लेटफॉर्म को पार करते हैं, वो जो लंबा ग्रे प्लेटफॉर्म है उसे वो पार करते हैं। क्यों? क्योंकि बारिश हो रही है। हमने पहले ही पढ़ा कि मॉनसून नाइट है, तो वो जल्दी से उस प्लेटफॉर्म को पार करते हैं। Crosses the railway line, enters the lane. और क्या करते हैं फिर, रेलवे लाइन को पास करके जो लेन है वहाँ पहुँच जाते हैं। यानी सिंपली आप ये समझिए कि रेलवे स्टेशन से बाहर निकलने की जल्दी है मेरे फादर को। His chappals are sticky with mud but he hurries onward. उनके चप्पल जो हैं उनमें कीचड़ लग गया, उनमें मड लग गया है, बहुत ज़्यादा चिपचिपे हो गए हैं, लेकिन फिर भी क्या होता है, वो जल्दी जल्दी अपनी कदम आगे बढ़ाते हैं अपने घर पहुंचने की चाह में। यानी ये जो बाहर की दुनिया है उसमें मेरे फादर ढलना नहीं चाहते, उसमें रहना नहीं चाहते, वो बस चाहते हैं कि वो अपने घर पहुंच जाएं, वहाँ पर आराम से रहें, तो शायद उन्हें थोड़ा सुकून मिलेगा। अब यहाँ पर फ्रेंड्स एक सेकंड स्टैंजा स्टार्ट होता है। फर्स्ट स्टैंजा में हमें बताया गया कि बाहर की दुनिया में जो सोसाइटी थी वहाँ पर कैसे हालात थे, लेकिन अब हमें बताया जा रहा है कि फादर का उनके घर में क्या सिचुएशन है, वो अपने घर में कैसे ट्रीट किए जाते हैं, उनकी क्या व्यूज़ होती हैं। Home again I see him drinking weak tea, eating a stale chapati, reading a book. अब पोएट बोलते हैं कि जब मेरे फादर घर लौट आए, वो होम आ गए, तो मैंने देखा कि वो एक पतली सी चाय पी रहे हैं जिसमें ज़्यादा मिल्क नहीं डाला गया है, पतली सी चाय पी रहे हैं, एक स्टेल चपाती, एक पुरानी रोटी खा रहे हैं और एक किताब पढ़ रहे हैं। अब इस तरह की सिचुएशन एक मैन की कब होती है, जब या तो उसका ख्याल रखने के लिए उसकी वाइफ नहीं होती या उसके बच्चे नहीं होते, तो तभी ही उसे इस तरह की पुअर ट्रीटमेंट दी जाती है। तो यहाँ पर शायद ये भी हमें नोटिस करने वाली बात है कि जो फादर हैं उनका कोई ख्याल रखने के लिए नहीं है उस घर में। He goes into toilet to contemplate man's estrangement from a man made world. यानी वो टॉयलेट जाते हैं, अपनी ज़रूरतों के लिए बाथरूम जाते हैं और वहाँ जा कर के भी वो ये सोचते हैं कि ये जो दुनिया है ये एक मैन मेड वर्ल्ड है, यानी इंसानों ने ही इस दुनिया को बनाया है, ये बिल्डिंग्स, ये कार, ट्रेन सब इंसानों ने बनाया है। फिर भी इस मैन मेड वर्ल्ड में एक आदमी कैसे अकेला और लोनली फील कर सकता है।
इस बात पर वो जाकर बाथरूम में अपनी टॉयलेट में सोच रहे हैं कि आखिर ऐसा क्यों हो रहा है, इसके पीछे का रीज़न क्या हो सकता है। क्योंकि एक मिडिल क्लास मैन की ये एक कह सकते हैं एक आदत होती है कि वो अपनी प्रॉब्लम्स के बारे में बहुत सोचता है। Coming out he trembles at the sink. फिर बाहर निकलते हैं जब वो अपनी टॉयलेट से, तो उनके हाथ जो हैं वो सिंक के पास पहुंचने पर कांपते हैं, क्योंकि पानी जो होगा वो बहुत ठंडा है। ये सोच कर ही उनके हाथ जो हैं वो कांप उठते हैं। The cold water running over his brown hands. और जो ठंडा पानी है वो कहाँ है, तो उनके ब्राउन हैंड्स से बह रहा है। चूँकि हम इंडियंस हैं तो हमारा स्किन कलर यूजुअली ब्राउन होता है, तो ठंडा पानी उन ब्राउन हाथों से बहता जा रहा है। A few droplets cling to the greying hair on his wrists. और कुछ पानी की जो बूंदें हैं वो कहाँ चली जाती हैं, तो उनकी हाथों पर जो थोड़े बाल हैं उसमें कुछ पानी की बूंदें जो हैं वो चिपक गई हैं। His sullen children have often refused to share jokes and secrets with him. उसके जो बच्चे हैं, जो उसके चिल्ड्रन हैं, वो सलन हैं, यानी वो खुश मिजाज नहीं हैं, इसके सामने ज़्यादा खुलकर बातें नहीं करते। और साथ ही उनके जो जोक्स हैं, उनकी जो सीक्रेट्स हैं, जो कुछ उसकी उनकी लाइफ में हो रहा है, वो अपने फादर से शेयर नहीं करते हैं। यानी फादर को एक तरह से कह सकते हैं एस्ट्रेंज कर दिया गया है उनकी लाइफ से। उनकी लाइफ में क्या हो रहा है वो अपने फादर को नहीं बताते हैं। He will now go to sleep, listen to the static on the radio. और अब वो क्या करेंगे, तो अब उनके पास चूंकि करने को कोई काम ही नहीं है, तो वो अपने घर रूम में चले जाएंगे सोने के लिए और वहाँ बैठकर वो उन रेडियो को सुनेंगे, जिन्हें सुनना उन्हें पसंद नहीं है, रेडियो सुनना पसंद नहीं है, मगर चूंकि कोई काम नहीं है तो रेडियो ही सुन लेंगे। Dreaming of his ancestors and grandchildren. और साथ ही वो क्या करेंगे, तो वो सपने देखेंगे। किस बारे में, तो अपने एंसेस्टर्स, अपने पूर्वज के बारे में और अपने ग्रैंड चिल्ड्रन के बारे में, जो बच्चों के बच्चे होंगे उनके बारे में सपने देखेंगे कि शायद वो बच्चे मुझसे ज़्यादा क्लोज़ होंगे, मेरे बच्चे तो मुझसे उतने क्लोज़ नहीं हैं, लेकिन वो छोटे बच्चे शायद अपने दादा के, अपने नाना के ज़्यादा क्लोज़ होंगे। Thinking of nomads entering a subcontinent through a narrow pass. और साथ ही अपने पूर्वजों के बारे में क्या सोच रहे होंगे कि किस तरह वो नोमैड्स की ज़िंदगी जिया करते थे, हमेशा भटकते रहते थे घुमंतू लोगों की तरह, और छोटे-छोटे रास्तों से वो एक लैंड से दूसरे लैंड जाते थे, तो वो भी क्या एक डिफरेंट लाइफ थी, कितनी प्रॉब्लम्स थी उस लाइफ में, मगर शायद वो वहाँ खुश रहते होंगे।
यहाँ पर फ्रेंड्स ये पोएम ख़त्म होती है। पढ़ने में हमें ये बहुत ही सिंपल सी पोएम लगती है, ज़्यादा टफ वर्ड्स नहीं हैं, लेकिन जो इनर मीनिंग है, जो इनर हम कह सकते हैं कॉन्फ्लिक्ट है, उस पर गौर करना होगा कि कैसे एक मिडिल एज मैन या एक old man एक मिडिल क्लास फैमिली से अपनी लाइफ से सेटिस्फाइड नहीं है, अपनी लाइफ में खुश नहीं है, एक रूटीन फॉलो कर रहा है, लेकिन जो कहते हैं कि इनर हैप्पीनेस जो होती है वो उसे नहीं मिल रही है। तो फ्रेंड्स ये थी Dilip Chitre की पोएम Father Returning Home. अगर आपको वीडियो पसंद आई तो प्लीज़ लाइक, कमेंट और शेयर करें।